नमस्कार, आप सभी का हार्दिक स्वागत है anvira education के इस youtube channel पर और मैं संपत लेड आप सभी को राजस्थान computer anudeshak भर्ती की तैयारी करवा रहा हूं, जिसके अंदर आप सभी को जो है आज हम c programming के अंदर जो है नेक्स्ट टॉपिक पढ़ाने वाले हैं। ध्यान दीजिए कि आपको जो है इसी चैनल पर राजस्थान computer anudeshak भर्ती की बेहतरीन तैयारी के लिए कंप्यूटर के फंडामेंटल, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन और आर्किटेक्चर और डीबीएमएस, माईएसक्यूएल और उसके साथ आपके पाइथन की कंप्लीट क्लासेज आपके लिए अवेलेबल करवा दी गई हैं। और अभी हम जो है c programming की जो सीरीज है उसको शुरुआत कर चुके हैं। उसके अंदर हमने फर्स्ट चैप्टर भी देख लिया, जिसका कुछ रिवीजन आज आपको मैं वापस करवाऊंगा। उसके बाद हम आज के नेक्स्ट टॉपिक identifiers और डेटा टाइप के बारे में पढ़ने वाले हैं। आप सभी से ये रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप इस चैनल के साथ पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को Subscribe करके वीडियो के अंत में ये जरूर बताएं कि आपको ये क्लासेस कैसी लग रही हैं। इन सभी पीडीएफ को आप एक ही बुक के अंदर डाउनलोड कर पाएंगे। उसके लिए जल्द ही आपको एक लिंक अवेलेबल करवा दी जाएगी, जिस वेबसाइट से जाकर आप इन बुक्स को जल्दी से जल्दी वहां से आप पूरा डाउनलोड कर पाएंगे। ठीक है, तो आज की वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज सभी लाइक कर दीजिएगा और एक शेयर अपनी तरफ से आप जरूर कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो जैसा कि आप सभी को पता होगा, अगर आज कोई पहली बार जुड़ा है तो उनके लिए मैं वापस छोटा सा एक रिवाइज रिवीजन का रिवीजन कर दूंगा। लेकिन मैं बता देता हूं कि आपको मैंने कंप्लीटली एक जो है सी भाषा का जो आधार है, मतलब जो इसके पहला का जो हिस्ट्री है और सी भाषा क्यों यूज कर रहे हैं, उसके पीछे बहुत सारे पॉइंट मैंने आपको कल की वीडियो के अंदर डिस्कस किया था, जो आज मैं थोड़ा सा वापस रिवाइज कर रहा हूँ। उसके बाद हम जो है आज की नेक्स्ट क्लास को डिस्कस करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर कल मैंने आपको बताया था कि c language जो है उसके पीछे सीखने के बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो आपको बेनिफिट कर रहे हैं, ठीक है ना। तो मैं सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा कि c language अगर हम सीख रहे हैं तो आपको मैं बता देता हूं कि जो आज के टाइम में जो वर्ल्ड के अंदर जो फेमस सॉफ्टवेयर हैं, बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर्स हैं, एप्लीकेशंस हैं, गेमिंग एप्लीकेशंस हैं, ऑपरेटिंग सिस्टम है, तो वे सारे के सारे c language के अंदर लिखे गए हैं। उसके अंदर कुछ पॉइंट्स जो है आपके लिए मैं लिख के आया हूं। तो देखिए, डेटाबेस सेक्टर में हम जो सबसे ज्यादा यूज करते हैं ओरेकल सॉफ्टवेयर, उसको c language के अंदर रखा गया है। आप अभी जो मेरी ये क्लास जिस मोबाइल एंड्रॉइड के ऊपर देख रहे हैं तो उस एंड्रॉइड का कोर जो सिस्टम है, प्रोग्राम है, वो c language के अंदर लिखा हुआ है। आपने यहां पर मेरे चैनल के ऊपर जो है डीबीएमएस के अंदर आने वाली माईएसक्यूएल की क्लासेस देखी थी, वो भी c language के अंदर लिखी गई है। डिवाइस ड्राइवर जो होते हैं, यानी जो आपका हार्डवेयर है उसको कंप्यूटर के साथ कनेक्ट करके उसको ऑपरेट करने के लिए जो सॉफ्टवेयर जो है, जो सॉफ्टवेयर उसको मैनेज करते हैं, तो उसके लिए जो डिवाइस ड्राइवर होते हैं वे भी c language के अंदर बनाए जा सकते हैं, बनाए गए भी हैं। c language की मदद से वेब ब्राउजर, जो फेमस वेब ब्राउजर हैं, सफारी है, गूगल क्रोम है, मोजिला है, इनके भी कोर कॉन्सेप्ट जो है वो भी c language के अंदर लिखे गए हैं। यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का नाम आप सभी ने सुना होगा, तो ये यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम भी जो है आपके c language के अंदर लिखा गया है, ठीक है ना। और इससे पहले कुछ आ, वैसे c language से पहले भी इसका निर्माण शुरू हो चुका था, लेकिन मैं अभी आपको बताऊंगा कि ये c language के अंदर ही क्यों जो है क्लियर हो पाया था।
ठीक है ना। और मेन जो c language बनाने का उद्देश्य जो था, मेन गोल तो था, वो आपके यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का एक बेटर डेवलपमेंट ही था। और आज के टाइम में हम जो भी सिस्टम सॉफ्टवेयर है, डिवाइस ड्राइवर हैं और एम्बेड सिस्टम जो है यूज कर रहे हैं, तो उनके अंदर c language की मदद से ही प्रोग्राम किया जा रहा है। मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा कि डिवाइस ड्राइवर के बारे में आपको मैंने बता दिया कि हार्डवेयर को ऑपरेट करने के लिए जो सॉफ्टवेयर बनाए जाते हैं वे डिवाइस ड्राइवर की श्रेणी में आते हैं। उसी प्रकार अगर आपको मैं बताना चाहूँ सिस्टम सॉफ्टवेयर जो सिस्टम की पूरी देखभाल करते हैं, जिसके अंदर अगर आपको मेजरली अगर एग्जांपल दूं मैं तो यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम जो होते हैं वे भी आपके इसको c language की मदद से लिखे जाते हैं, जैसे विंडोज है, यूनिक्स है। और उसके बाद अगर एम्बेड सिस्टम बता, बताऊं तो आज के टाइम में बहुत ऐसी मशीनें भी हैं जो कंप्यूटर के द्वारा जो है मैनेज की जा रही है, कंप्यूटर के द्वारा ऑपरेट की जा रही हैं, तो उन सिस्टम के अंदर भी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है उनके अंदर जो सॉफ्टवेयर है वे भी c language के अंदर लिखे जाते हैं। अब मैं आपके सामने c language का इंट्रो c language का इंट्रोडक्शन क्लियर करने के बाद हिस्ट्री भी क्लियर कर लेता हूं कि c language आने से पहले मैं आपको शुरू करना चाहूंगा बीसीपीएल programming language से। तो बीसीपीएल programming language आई थी जिसका पूरा नाम था बेसिक कंबाइंड programming language. इसे मार्टिन रिचर्ड ने सन 1966 में बनाया था। कब बनाया था भाई? मार्टिन रिचर्ड्स ने सन 1966 में बीसीपीएल लैंग्वेज का आविष्कार किया था। अब देखिएगा यहाँ पर बीसीपीएल लैंग्वेज में कुछ सुधार किए गए और सन उन्नीस सौ उनसत्तर में ये जो बीसीपीएल थी इसके अंदर और नए इंप्रूवमेंट किए गए और उन्नीस सौ उनसत्तर में एक एक वैज्ञानिक थे केन थॉम्पसन, इन्होंने बी लैंग्वेज का आविष्कार किया था और इसी बी लैंग्वेज को c भाषा का आधार भी माना जाता है, ध्यान रखिएगा। और जो ये बी लैंग्वेज बनी थी तो इस बी लैंग्वेज को बनाने के पीछे एक जो मेन पर्पस था केन थॉम्पसन का, वो ये था कि वे यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को डेवलप करना चाहते थे, लेकिन बी लैंग्वेज की मदद से इस यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को इतना अच्छा खासे तरीके से जो है वो डेवलप नहीं कर पाए थे। तो इसे इन्हीं केन थॉम्पसन के साथ एक और व्यक्ति काम करते थे जिनका नाम था डेनिस रिची। इन्होंने सन 1972 में इस यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को एक बेटर तरीके से डेवलप करने के लिए जो है c language का आविष्कार किया था, एट एंड टी बेल लैब जो कि यूएसए के अंदर लोकेटेड है। तो ये c language का हिस्ट्री है, ठीक है ना। c language का जो आधार है वो बी लैंग्वेज मानी जाती है। बी लैंग्वेज को बनाने का पीछे का जो रीजन था वो था यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को बनाने का, और इस यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को बेटरली इंप्रूवमेंट करने के लिए c language का आविष्कार किया गया था। फिर आपको मैंने बताया था कि एक कंप्यूटर के अंदर जब कोई प्रोग्राम रन किया जाता है तो वो कैसे एग्जीक्यूट होता है, या मैं कहना चाहूंगा कि जब भी कोई प्रोग्राम या सॉफ्टवेयर आप कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल करते हैं तो वो कौन-कौन से स्टेप से गुजरता है। तो यहाँ पर देखिए, जब भी मैं यहाँ पर ये कोई मान लीजिए कोई मेरे पास पेन ड्राइव है, मैं इसकी मदद से इसको हार्डवेयर के अंदर हार्ड डिस्क के ऊपर मैं इसको कॉपी कर लेता हूं। अब इस जब भी मैं इस फाइल को डबल क्लिक करूंगा तो यहां से ये इंस्टॉल हो जाएगा, इंस्टॉल होने के लिए पहले ये रन होगा। तो रन होने के लिए यहाँ से हार्ड डिस्क से आपको पता होगा, ऑपरेटिंग सिस्टम की क्लासेस के अंदर मैं आपको बताऊंगा, जब भी कोई प्रोग्राम रन होता है तो वो हार्ड डिस्क से सीधा रैम के अंदर जो है डाइवर्ट हो जाता है। रैम के अंदर जाने के बाद ये क्या करता है, प्रोसेसर के अंदर जाता है। लेकिन अब बात यहां पर ये मेजर करती है कि अगर आपका प्रोसेसर 16 बिट है या 8 बिट है, मैं मान के चलता हूं कि मैंने अभी 16 बिट का प्रोसेसर यूज कर रहा हूं, तो इस प्रोग्राम के अंदर क्या होता है कि पहले 16 बिट यहां पर आएंगे, ठीक है, और वो यहां पर इंस्ट्रक्शन रजिस्टर के अंदर सेव होंगे। इंस्ट्रक्शन रजिस्टर क्या करता है, इस इंस्ट्रक्शन को या कोड को भेजता है कंट्रोल यूनिट के पास, और कंट्रोल यूनिट यहां से ये कार्य जो होता है उसके लिए जो आवश्यक ऑपरेशन होता है वो एएलयू की मदद से परफॉर्म करते हैं, उसको टर्मिनेट कर देते हैं। इसी प्रकार नेक्स्ट फिर 16 बिट, इसी प्रकार ये बार बार कोड आते रहते हैं और तब तक चलते रहेंगे जब तक ये कोड कंप्लीट ना हो जाए। इस प्रकार से एक प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है आपके कंप्यूटर के अंदर। उसके बाद मैंने आपको बताया था कि एक सी लैंग्वेज की मदद से सॉफ्टवेयर कैसे बनाया जाता है, तो इसके पीछे आपको बहुत सारी चीजें भी बताई थी कि c language के अंदर जब भी एक नॉर्मली सा आपका प्रोग्राम लिखते हैं आप, जो कि डॉट सी एक्सटेंशन के साथ सेव होता है, उस फाइल को या उस कोड को हम सोर्स कोड के नाम से जानते हैं। और इस कोड को जिस फाइल में स्टोर किया जाता है या जिस भाषा में, यानी सी भाषा में जो कोड लिखकर फाइल सेव की जाती है, तो उसका एक्सटेंशन डॉट सी होता है, याद रखिएगा। आपको अगर एग्जाम में एमसीक्यू के अंदर पूछ लिया जाता है कि सी भाषा में लिखा कोड क्या कहलाता है, तो सोर्स कोड। लेकिन दूसरी बात यह भी ध्यान रखना है कि उस फाइल का एक्सटेंशन क्या होगा, डॉट सी। चलिए अब आपने यहाँ पर डॉट सी से ये फाइल तो बना ली। अब इसके अंदर क्या है, अभी प्री प्रोसेसर की मदद से हेडर फाइलें इंक्लूड की गई हैं, जिससे एक मेन प्रोग्राम को यहां पर जनरेट किया जा रहा है। अब इस क्या होगा, इस मेन प्रोग्राम को यानी जो कोड है इसको कंपाइलर की मदद से ऑब्जेक्ट फाइल में कन्वर्ट किया जाएगा और इसी ऑब्जेक्ट फाइल को लाइब्रेरी फाइल के साथ, ये लाइब्रेरी फाइल से इसके साथ इनको लिंक किया जाएगा लिंकर की मदद से, और एक setup file dot X create की जाएगी और इसी एक्स फाइल को आप सॉफ्टवेयर के नाम से जानते हैं। ये कल हमने जो है कल की क्लास के अंदर देखा था। इसके बाद कुछ क्वेश्चंस भी थे जो मैंने आपको इसी वीडियो के अंत में पूछे थे, उनमें से बहुत जने जो कैंडिडेट थे उन्होंने भी कोशिश की थी। सी भाषा का आधार B C B language, BCPL का पूरा नाम basic combined programming language, C भाषा का आविष्कार डेनिस रिची ने सन उन्नीस सौ बहत्तर में, और अभी जस्ट बताया था सी भाषा में लिखा गया कोड सोर्स कोड कहलाता है और सी भाषा में बनी फाइल का एक्सटेंशन डॉट सी होता है। ये चीजें कल हमने डिस्कस की थी। आज हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट डिस्कस करते हैं। तो साथियों ये क्लास का जो तरीका है अगर आपको समझ में आ रहा है और आगे भी आप जुड़े रहना चाहते हैं तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें और अभी हम आज का टॉपिक शुरू करते हैं। तो सभी यहां पर ध्यान दीजिएगा कि आज का अपना जो टॉपिक है वो है आइडेंटिफायर्स के बारे में। क्या है? आइडेंटिफायर्स में। और उसके बाद हम data types पढ़ेंगे और उस डेटा टाइप का फर्स्ट टाइप भी आज ही हम क्लियर करेंगे, ठीक है। तो वीडियो बहुत ही मजेदार होने वाला है। कुछ क्वेश्चंस भी आप सभी के सामने लास्ट में आने वाले हैं जिनका आंसर आपको सभी को एक पेज के ऊपर लिख के भेजना है ग्रुप के अंदर। और जब तक आप ट्राई करते रहेंगे, मैं कहता हूं आपसे आपका पोस्ट छीनने वाला कोई नहीं आएगा।
चलिए मैं अब आज का जो ये है टॉपिक शुरू करने वाला हूं और उससे पहले एक छोटा सा एक पॉइंट आपके सामने रखना चाहूंगा जिससे आपको ये आज के टॉपिक समझने में ज्यादा हेल्प होगी। देखिए, आप जब छोटे थे, ठीक है ना, आप जब छोटे थे तो आपने नर्सरी क्लास के अंदर जो है रजिस्ट्रेशन करवाया होगा या वहां पर क्लास के अंदर आप ज्वाइन हुए होंगे। उसके बाद आप फर्स्ट क्लास में आए होंगे, सेकंड क्लास में आए होंगे। तो उन क्लासों के अंदर आपको क्या होगा कि भाषा के बारे में पढ़ाया गया था, जिसमें आपको डायरेक्टली ये नहीं कि भाई ये सेंटेंस क्या लिखा हुआ है इसको पढ़ो इसको लिखो, नहीं, आपको पहले इसका एक जो बेस होता है वो तैयार किया गया था और उस बेस को तैयार करने के लिए आपको आइडेंटिफायर्स समझाए गए थे। मैं अब आपको पूरा समझाता हूं एक एक करके कि आपको अगर हिंदी का एक अच्छे खासे तरीके से नॉलेज करवाना है कि आप हिंदी के अंदर जो सेंटेंस लिखा जाता है उसको पढ़ सकें, तो उसके लिए आपको वहां पर क से ज्ञा तक, ठीक है, अ से आ, अ से अ, अ, जो बारह खड़ी है, ठीक है ना, ये सारी चीजें आपको वहां पर बताई गई होगी जिससे आप एक वर्ड को क्रिएट कर पाए। इसी प्रकार आपको टेंस हैं, ए टू जेड का जो मीनिंग्स है इनके बारे में बताया होगा, कुछ मीनिंग्स के बारे में भी पढ़ाया गया होगा। तो देखिए इनका ये जो चीजें आपको पढ़ाने का रीजन क्या था, ये इसलिए पढ़ाया गया था। देखो मैं अगर आपको बोलूं क से ज्ञा तक अगर आपको बताया गया है या अ से आपको जो भी बारह कड़ी कंप्लीट बताई गई है, तो उसको बताने के पीछे का जो रीजन होता है मेन वो ये होता है कि आप किसी वर्ड को अच्छे खासे तरीके से बिल्ड कर पाओ, ठीक है ना। जैसे मैंने संपूर्ण, मैंने लिखा है व्याख्या संपूर्ण टॉपिक, तो मैंने इसके अंदर लिखने में कोई भी प्रकार की गलती नहीं की है। क्यों? क्योंकि मुझे इन अक्षरों का ज्ञान है, मुझे इन अक्षरों का ज्ञान है कि मैं यहां पर इसको अच्छे खासे तरीके से लिखा, लिख सकूं। संपूर्ण जो लिखने का एक तरीका है, तो इस लिखने का जो तरीका है वो आपको इस क से ज्ञ और आ से जो बारह खड़ी सिखाई जाती है, अ आ ई ई उ ए आई ओ औ अंग अ, तो इसके अंदर आपको सिखाई जाती है। इसी प्रकार आप जब इंग्लिश का एक वर्ड क्रिएट करते हो तो उसके लिए भी आपको ए टू जेड तक आपको जो है सारे अल्फाबेट सिखाए जाते हैं, फिर उनसे वर्ड बनाए, वर्ड बनाना सिखाया जाता है। तो ये जो वर्ड बनाए जाते हैं इन्हीं को हम अपनी बेस लैंग्वेज में या बेसिक अगर आपको शब्दों में बताया जाए तो उसको हम आइडेंटिफायर्स कहते हैं। ये तो था हमारा एक रियल लाइफ वर्ल्ड का एग्जांपल। अब मैं आपको c language के अंदर जंप करवाना चाहूंगा कि c language के अंदर आप जब प्रोग्राम करते हैं तो प्रोग्राम के अंदर लिखा गया हर एक एलिमेंट क्या कहलाता है भाई, आइडेंटिफायर्स कहलाता है। हर एक वर्ड जो आप प्रोग्राम के अंदर यूज कर रहे हो तो उसको आइडेंटिफायर्स कहते हैं। चलिए अब उस आइडेंटिफायर को जो आप बना रहे हो तो उस आइडेंटिफायर को बनाने के पीछे जिस प्रकार आपको मैंने बताया था कि ये सारी चीजें आपको नॉलेज होना जरूरी है, इसी प्रकार सी प्रोग्राम c language में भी प्रोग्राम बनाने से पहले या इस आइडेंटिफायर का नाम क्रिएट करने से पहले आपको बहुत सारी चीजें ध्यान रखनी होती हैं जो कि अभी हम इस वीडियो के अंदर देखेंगे। तो I hope आपको समझ में आ चुका होगा कि आइडेंटिफायर क्या होता है। आइडेंटिफायर प्रोग्राम के अंदर एक प्रत्येक जो एलिमेंट आप लिखते हो तो वो एक आइडेंटिफायर होता है। अब उसके नाम को जो डिफाइन किया जाता है, डिसाइड किया जाता है, उसके पीछे बहुत सारे नियम होते हैं, रूल्स होते हैं, उनको हम देखते हैं।
अब बात यह की जाती है कि इन आइडेंटिफायर को क्यों बनाया जाता है। तो इन आइडेंटिफायर को इसलिए बनाया जाता है, सबसे पहले मैं आपको रियल लाइफ एग्जाम दे देता हूं, एग्जांपल दे देता हूं कि अगर आपका कोई नाम नहीं होता, जैसे अभी आप जो मोबाइल देख रहे हो, इस मोबाइल का नाम नहीं होता कि ये एक मोबाइल है। आप, आप अभी जहां पर बैठे हो कि आप अब अभी किसी कुर्सी के ऊपर बैठे हो, किसी मेज के ऊपर आपकी नोटबुक रखी गई है, वो एक नोटबुक है, एक मेज है, आपके सामने टीवी होगा, आपके पास पीने के लिए ग्लास होगा, इन सभी का एक नाम है। अगर ये नाम नहीं होता तो क्या आप उनको आइडेंटिफाई कर पाते? नहीं कर पाते। तो उनको आइडेंटिफाई करने के लिए एक नाम दिया जाता है, तो उसी को हम आइडेंटिफायर कहते हैं, ठीक है ना। तो आइडेंटिफायर अपन की हेल्प क्या करता है सबसे पहली, तो इसका मेजर जो मेन पर्पज होता है वो ये होता है कि प्रत्येक एलिमेंट या जो भी आप कुछ लिख रहे हैं उसको पहचानने के लिए हेल्प करता है आइडेंटिफायर। तो देखिए सी भाषा में भी बहुत सारे वेरिएबल होते हैं, कांस्टेंट होते हैं, फंक्शंस होते हैं, एरे होते हैं, जो कि हम आगामी वीडियो और आगामी नोट्स के अंदर पढ़ेंगे, ठीक है ना। तो इन सभी का एक नाम डिसाइड किया जाता है, उसी को हम आइडेंटिफायर कहते हैं, ठीक है ना। सी भाषा में वेरिएबल, कांस्टेंट, फंक्शन, एरे इत्यादि को एक जो नाम दिया जाता है उसी को हम आइडेंटिफायर से निरूपित करते हैं। आगे बढ़ते हैं, इन्हीं आइडेंटिफायर की मदद से एक प्रोग्रामर और जो कंपाइलर होता है उन एलिमेंट्स को आइडेंटिफायर कहते हैं, आइडेंटिफायर करता है, आइडेंटिफाई करता है। जैसा कि आपको बताया था कि c language के अंदर जो प्रत्येक एलिमेंट लिखते हो अगर उनका नाम नहीं देंगे तो ना तो वो कोड करने वाला समझ पाएगा प्रोग्रामर, और ना ही कोई जो कंपाइल करेगा वो कंपाइलर वो समझ पाएगा। तो नाम देना जरूरी है। और नाम को लिखने के लिए क्या-क्या नियम होते हैं अब उनको देखिए कि प्रोग्राम में वेरिएबल का नाम सेम नहीं हो सकता है। यानी मैं यहां पर बताना चाहूंगा कि आपके पास एक प्रोग्राम है, उसके अंदर आपने एन यू एम और एक और वापस एन यू एम लिख दिया, तो या फिर मैं यहां पर बता देता हूं कि रमेश और रमेश, तो दो नाम तो एक समान इसके अंदर लिख दिए, लेकिन उसके अंदर अपन को ये प्रॉब्लम आएगी। अपन के लिए मैं अगर बताऊं रियल लाइफ एग्जाम्पल के अंदर, तो आप उनके बारे में जो चीजें होती है वो जानने में आपको मुश्किल आएगी कि भाई ये रमेश कौन सा है, ये रमेश कौन सा है। तो सीधी सी बात होती है कि सी भाषा में भी जब आप किसी भी, अ, एरे, फंक्शन, कांस्टेंट या वेरिएबल का नाम रखते हैं तो उनका नाम यूनिक होना जरूरी है, एक समान नाम नहीं होना चाहिए। जैसे ये नम है तो इसका नाम आप नम वन रख सकते हो, नम टू रख सकते हो, इसका नाम वन रख सकते हो। तो ये चीजें इनको यूनिकली आपको लिखना जरूरी है ताकि इनके बारे में जो विशेषताएं हैं, इसके बारे में जो कोड है वो आप आइडेंटिफाई कर सको। दूसरा देखो, आइडेंटिफायर नाम में सिर्फ अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर आ सकते हैं, ठीक है। अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर मतलब जिसके अंदर अल्फाबेट और नंबर दोनों आ सके उसको हम अल्फा न्यूमेरिक कहते हैं।
तो इसके अंदर क्या क्या हो सकते हैं, ए टू जेड स्मॉल और ए टू जेड कैपिटल, उसी के साथ आप जीरो टू नाइन तक कोई नंबर भी यूज कर सकते हैं। और उसी के साथ एक आप एक अंडर स्कोर का भी यूज कर सकते हैं आप अपने आइडेंटिफायर के नाम में। लेकिन ध्यान रखिएगा आप किसी स्पेशल कैरेक्टर का यूज नहीं कर सकते हो, जैसे एज रीड, ठीक है, एक्सक्लेमेशन मार्क हो गया, हैश हो गया, ठीक है, डॉट हो गया, ये आप इसके अंदर यूज नहीं ले सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, आप आइडेंटिफायर की शुरुआत के अंदर जो पहला अक्षर होता है उसमें आप ए टू जेड और ए टू जेड स्मॉल और कैपिटल के अंदर ही ले सकते हैं, ध्यान रखिएगा। और दूसरा है कि आप अंडर स्कोर यूज ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखिएगा किसी भी आइडेंटिफायर की जो शुरुआत होती है वो नंबर से शुरू नहीं होगी, ये ध्यान रखिएगा। अगर एग्जाम्पल में आपको ऐसा कुछ दे दिया जाता है कि बताइए कि टू बी ए एन की बी ए एन के, बताइए कि क्या ये एक सही आइडेंटिफायर का एग्जाम्पल है या क्या ये आइडेंटिफायर का नाम हो सकता है, तो ये नहीं हो सकता क्योंकि इसके अंदर नंबर है स्टार्टिंग में। तो ध्यान रखिएगा कि कभी भी आइडेंटिफायर के नाम की शुरुआत नंबर से नहीं हो सकती है, स्मॉल कैरेक्टर या कैपिटल कैरेक्टर के अल्फाबेट से हो सकती है, ठीक है। और कोई भी स्पेस भी इसके अंदर अलाउड नहीं हो सकता। जैसे मेरे को बैंक एम्प्लॉय नाम से कोई वेरिएबल बनाना है तो मैं बैंक, ठीक है, और एम्प्लॉय इसको अलग अलग नहीं लिख सकता हूं, इनके बीच में स्पेस अलाउड नहीं होता है। तो ये चीज इसके बारे में ध्यान रखना है। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट होता है कि c programming केस सेंसिटिव लैंग्वेज होती है, इसलिए नम और नम तथा नम ये तीनों अलग अलग आइडेंटिफायर होता है। देखो यहाँ पर सारे के सारे स्मॉल में है, यहाँ पर फर्स्ट कैरेक्टर आपके कैपिटल है और यहाँ पर तीनों के तीनों कैपिटल है। मेरे कहने का मतलब यह है कि आप जब आइडेंटिफायर का नाम शुरुआत में लिख रहे हो तो वहां पर आपने नम ये छोटा लिख दिया, और जब आप उसके अंदर कोई वैल्यू को असाइन कर रहे हो या उसकी कोई हेल्प ले रहे हो, उसको जब आप रन कर रहे हो तो उसके टाइम आपने इसका एन बड़ा कर दिया, ये नम तीनों के तीनों बड़े कर दिया अक्षर, तो ध्यान रखिएगा वहां पर आपके सामने एरर आएगी। तो ये भी चीजें आपके अलाउ नहीं है। अगर आप ऊपर आपने एन यू एम बड़ा लिखा तो नीचे भी आप एन यू एम बड़ा ही यूज करें। सी सी भाषा, सी आइडेंटिफायर में कीवर्ड का यूज नहीं कर सकते हैं। अब कीवर्ड क्या होता है इसके लिए मैं अलग से कंप्लीट वीडियो लेके आना आऊंगा, लेकिन मैं यहां पर आपको एक छोटा सा इसका इंट्रोडक्शन दे देता हूं कि कीवर्ड क्या होते हैं कि कुछ डिफाइंड वर्ड होते हैं पहले से ही c language के अंदर। अगर आपको अच्छे तरीके से समझना है तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमारे जिस प्रकार हमारे इस रियल लाइफ एग्जाम के अंदर अगर आपको मैं बताऊं तो मैं आपके सामने बोलता हूं कि बताइए यूज का क्या हिंदी अर्थ होता है, तो आप बताएंगे यूज का अर्थ होता है प्रयोग, ब्यूटीफुल सुंदर, कंप्यूटर कंप्यूट गणना करने वाला, ठीक है, ये सारी चीजें हैं, ठीक है, इनपुट यानी अंदर भेजने वाला, आउटपुट जो स्क्रीन के ऊपर दिखा रहा है, तो इनके कुछ विशेष अर्थ होते हैं। इसी प्रकार c language के अंदर भी कुछ प्री डिफाइंड वर्ड होते हैं जिनका कुछ अर्थ होता है और उन्हें हम प्रोग्राम के, अ, एक्स, अ, प्रोग्राम को लिखने के दौरान यूज करते हैं और आउटपुट के दौरान उनका रिजल्ट देखते हैं।
तो अब आपके सामने कुछ गलत आइडेंटिफायर के एग्जांपल लिख रहा हूं जिससे आपको पता चल जाएगा कि ऐसे नाम हम नहीं रख सकते हैं या अलग से भी इन प्रकार के नाम नहीं रख सकते हैं। पहले देखिए मैंने लिखा आइडेंटिफायर का नाम इंट, ये नाम कभी नहीं हो सकता क्योंकि ये एक प्रकार का जो आपके डेटा टाइप है तो हम यहां पर इसके अंदर यूज नहीं कर सकते हैं। यहां पर मैंने लिखा टू नम, नंबर से हम कभी स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। Special character as a read use नहीं कर सकते हैं। बैंक एम्प्लॉय देखो अलग अलग है, स्पेस है बीच में, तो ये भी अलाउ नहीं है। मैं एक सिंपल से आपको बताना चाहूं तो मैं ऐसा लिख सकता हूं B A N K without space वाला, ये आपके अलाउ होगा क्योंकि इसके अंदर आप ये कर सकते हैं, मैं बड़े में भी आप बी ए एन के कर सकता हूं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन ध्यान रखिएगा नंबर या स्पेशल कैरेक्टर नहीं आने चाहिए और ना ही उनके बीच में कभी स्पेस आना चाहिए। ये अपना था आइडेंटिफायर का टॉपिक भाई, ठीक है। आपको कैसा लगा है जल्दी से सभी बता दें, फिर हम नेक्स्ट टॉपिक को डिस्कस करते हैं। चलिए भाई, सभी ने अपना दिल बड़ा करके वीडियो को लाइक कर दिया है और शेयर भी कर दिया होगा, ऐसी आशा रखता हूं आप सभी से। अब आगे मैं बात करना चाहूंगा आप सभी के डेटा टाइप्स के बारे में। डेटा टाइप्स क्या होता है बेसिकली समझिए। एक सी प्रोग्राम में अलग अलग टाइप के डेटा की जरूरत होती है, जैसे कि किसी की एज, मैं एक सिंपल से आपको बताना चाहूं कि किसी की एज है 25, किसी का नाम है सानवी, हाइट है किसी की 5.9 इंच, और अगर यहां पर मैं बताऊं आपको कि जेंडर है कोई मेल या फीमेल, तो ये सभी अलग अलग प्रकार के डेटा है। तो यह सब जो वैल्यूज थी 25, सानवी, 5.9, एम और एफ, इनको प्रोग्राम में डेटा कहा जाता है। ये क्या है सभी? ये एक प्रकार के डेटा है। अब इनका अलग अलग टाइप है, इन सभी डेटा का अलग अलग टाइप है। जैसे ये यहाँ पर अक्षर है, यहाँ पर ये देखो फ्लोट वैल्यू दशमलव वाली, ये सिर्फ एक नॉर्मल नंबर है, इंटीजर वैल्यू। तो देखिए यहाँ पर आपको मैं बताना चाहूंगा कि एज जैसे इंटीजर है, जेंडर कैरेक्टर वैल्यू है। तो सी प्रोग्रामिंग में क्या होता है कि अलग अलग डेटा के लिए अलग अलग टाइप बनाए जाते हैं। तो अलग अलग टाइप के डेटा को हैंडल करने के लिए आप अलग अलग टाइप के प्री डिफाइंड डेटा टाइप इसके अंदर यूज कर सकते हैं। यानी पहले से आपके लिए इसके अंदर कुछ प्री डिफाइंड डेटा टाइप हैं जिनका यूज करके आप इनको अलग अलग पहचान सकते हैं, ठीक है ना। तो अब देखिए ये डेटा टाइप हम यूज क्यों करते हैं, इसके पीछे का लॉजिक समझिए कि मैं डेटा टाइप का यूज इसलिए करूंगा ताकि मैं ये पहचान सकूं कि ये वेरिएबल या जो एरे है उसमें किस टाइप का डेटा होगा। अगर आप उस वेरिएबल का जो नाम लिख रहे हैं उसके पहले आपने लिख दिया इंट I N T, मैं एक एग्जांपल दे रहा हूं, तो उसका मतलब है कि उसके अंदर नंबर वैल्यू आएगी जो विदाउट फ्लोट की वैल्यू होगी। ये सारे मैं अभी आने वाले अभी इसी वीडियो के अंदर क्लियर कर दूंगा, लेकिन अभी नॉर्मल से आपको यहां पर बताना चाहूंगा कि इसके अंदर किस प्रकार की वैल्यू आने आएगी। तो सी डेटा टाइप के प्रकार के अंदर देखें तो मेनली जो सी का डेटा टाइप होता है वो दो भागों में बांटा जाता है। और आज इस वीडियो के अंदर हम पहला टाइप पढ़ेंगे जिसका नाम है प्रिमिटिव डेटा टाइप। अब ध्यान रखिएगा कि इसके बहुत सारे नाम हैं जिनको बता देता हूं, एग्जाम में पूछे जा चुके हैं।
तो सी भाषा में पहला प्रकार है डेटा टाइप का, वो है मेन प्रकार है, वो प्रीमिटिव डेटा टाइप है। तो देखिए प्रिमिटिव डेटा टाइप को primary data type, fundamental data type, built in data type या बेसिक डेटा टाइप्स भी कहा जाता है। वापस रिपीट करना चाहूँगा आप सभी के सामने कि प्रिमिटिव डेटा टाइप को हम primary data type, fundamental data type, built in data type और बेसिक डेटा टाइप के नाम से भी जानते हैं। प्रिमिटिव डेटा टाइप मुख्यतः चार प्रकार के होते हैं। कितने? चार प्रकार के। कौन कौन से? इंटीजर, कैरेक्टर, फ्लोट और वॉइड। वॉइड का सिंपल सा अर्थ है खाली। इनका प्रयोग वेरिएबल डिक्लेरेशन, फंक्शन के रिटर्न टाइप आदि में करते हैं। वेरिएबल डिक्लेरेशन क्या होता है? सिंपल सा कि वेरिएबल के बारे में भी आपको मैं आने वाले वीडियो के अंदर बताऊँगा। अभी यहाँ पर आप सिंपल सा ये समझिए कि वेरिएबल क्या होता है कि एक मेमोरी के अंदर जहाँ पर आप डेटा स्टोर कर रहे हो तो उसकी जगह का एक नाम है, ठीक है ना, उस एक जगह का नाम है, उसको हम वेरिएबल कहते हैं। तो उस वेरिएबल को जब डिक्लेयर करते हैं तो उस टाइम भी हमें डेटा टाइप की जरूरत होती है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहां पर अगर आप नेक्स्ट इसका अगर एग्जाम्पल देखेंगे तो यहां पर देखिए, पहले ये देख लीजिएगा कि जो ये वेरिएबल डिक्लेरेशन या फंक्शन रिटर्न टाइप है, इनके साथ हम डेटा टाइप का यूज करते हैं। तो इनके बारे में डिटेल में जानने से पहले आपको एक नया टॉपिक समझना पड़ेगा जिसको हम बोलते हैं साइन क्वालिफायर। वैसे ये इतना डीपली आपको कोई भी बुक्स के अंदर नहीं देखने को मिलेगा, ना ही आपको कोई पेड कोर्स के अंदर देखने को मिलेगा। लेकिन मेरा एक जो मेन गोल है वो ये है कि अगर आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं तो आप विश्वास के साथ जुड़े हैं और मैं अपनी पूरी दमखम के साथ एक कोशिश लगाऊँगा कि भाई आपको एग्जाम के अंदर ऐसा कोई पॉइंट ना हो कि आपके एग्जाम के अंदर आपको ऐसा लगे कि मैंने सर के थ्रू पढ़ा नहीं है और यहाँ पर आ चुका है, मेरा नंबर यहाँ पर मिस हो रहा है। इसलिए एक प्रत्येक पॉइंट को आपके सामने रख रहा हूं। तो देखिए साइन क्वालिफायर के बारे में आप जरूर जानिए ताकि आपको डेटा टाइप के अंदर इन पॉइंट्स का आ, हेल्प मिल सके। तो देखिए हम साइन क्वालिफायर साइन क्वालिफायर के बारे में जानते हैं। साइन क्वालिफायर जो होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, एक होता है साइंड और एक होता है अनसाइंड। ये दोनों साइन क्वालिफायर सिर्फ इंटीजर और कैरेक्टर डेटा टाइप के साथ यूज होंगे, ध्यान रखिएगा। साइन क्वालिफायर क्या होते हैं? दो प्रकार के होते हैं, साइंड और अनसाइंड, ठीक है ना। तो अब ध्यान रखिएगा ये, ये सिर्फ इंटीजर और कैरेक्टर डेटा टाइप के साथ यूज होते हैं। अगर इन डेटा टाइप के साथ कोई साइन क्वालिफायर क्वालिफायर यूज नहीं होता तो डिफॉल्ट रूप से ध्यान रखिएगा कि साइंड डेटा टाइप माना जाता है, ठीक है ना। अगर इंटीजर या जो भी कैरेक्टर है उनके साथ मैं साइंड या अनसाइंड नहीं लिखता हूं तो डिफॉल्ट क्या माना जाएगा? साइंड डेटा टाइप माना जाएगा। साइंड डेटा टाइप की डेटा रेंज में पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों नंबर होते हैं, ठीक है ना। जैसे मैं यहां पर बताना चाहूंगा, मैंने लिखा यहां पर 25 माइनस में और पॉजिटिव में लिख सकता हूं 25, पॉजिटिव में 5 लिख सकता हूं, माइनस माइनस थ्री लिख सकता हूं, ठीक है, जीरो, ये सारे के सारे एक पॉजिटिव आप मान सकते हो, इसके अंदर एग्जाम्पल आएंगे।
ठीक है ना। लेकिन अनसाइंड डेटा टाइप जो होता है वो डिफॉल्ट रूप से क्या लेता है, सिर्फ पॉजिटिव नंबर ही होता है। आपको अगर माइनस को अलाउ नहीं करता करना है तो उसके लिए आपको इंटीजर के आगे अनसाइंड साइन क्वालिफायर जो है, क्वालिफायर जो है उसको यूज करना पड़ेगा। मैं आपको आने वाले क्लासेस के अंदर सारा कुछ बता दूंगा। अभी आप सिर्फ ये समझिए कि अनसाइंड डिफॉल्ट रूप से पॉजिटिव नंबर लेता है और साइंड जो होता है वो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यू को ग्रहण कर सकता है, ठीक है। अब मैं यहां पर आपको बताना चाहूंगा कि इनके अलग-अलग जो डेटा टाइप है तो उनका क्या साइज होता है, उनकी रेंज क्या होती है। वैसे रेंज को आप अलग से जब पीडीएफ आपको शेयर करूंगा तब आप देख लीजिएगा, ठीक है। मैं आपको मेनली जो है टाइप, साइज और फॉर्मेट स्पेसिफायर के ऊपर ज्यादा फोकस करवाऊंगा क्योंकि ये ज्यादा एग्जाम के अंदर पूछे जाते हैं, ठीक है। मैं ये नहीं बोलता हूं कि इस रेंज के अंदर नहीं आते हैं, लेकिन मैं आपको बताना चाहूंगा कि रेंज आप जो है पीडीएफ से चेक कर लीजिएगा। चलिए, सबसे पहला मैं डेटा टाइप है इंटीजर। इसका जो साइज होता है वो बाइट्स के अंदर है, सभी ध्यान रखिएगा। इनका जो साइज है वो है आपके चार बाइट्स का, ठीक है। और चार बाइट जो है ये जो इंटीजर है आप जब यूज करेंगे तो वहां पर एक फॉर्मेट स्पेसिफायर होता है। भाई फॉर्मेट स्पेसिफायर बेसिक सा होता है कि आप जब प्रिंट करते हैं या इनपुट प्रिंट कर रहे हैं या इनपुट ले रहे हैं तो वहां पर आपको बताना पड़ेगा कि मैं इंटीजर का इंटीजर को यूज ले रहा हूं तो उसका ये फॉर्मेट रहेगा। तो इंटीजर जब आप यूज कर रहे हैं तो वहां पर आप परसेंटेज डी यूज करेंगे। अनसाइंड जब आप यूज करेंगे, अगर आप साइंड इन आ, जो फॉर्मेट स्पेसिफाइड जो है अगर इसका यूज नहीं करेंगे तो आपको आउटपुट और इनपुट के अंदर एरर जनरेट होगी, इसलिए ध्यान रखना है आपको। मेनली अनसाइंड इंटीजर यूज कर रहे हैं तो इसका साइज चार बाइट रहेगा और इसके लिए आपको परसेंटेज यू लेना यूज यू जो है यूज लेना पड़ेगा। शॉर्ट का साइज दो बाइट और इसके लिए आपको परसेंटेज डी यूज लेना पड़ेगा। अनसाइंड जो शॉर्ट होता है उसके लिए आपको यहाँ पर परसेंटेज यू यूज करना पड़ेगा, इसका साइज भी दो बाइट है। लॉन्ग जो होता है वो इसका चार बाइट होगा और इसके लिए परसेंटेज डी। अनसाइंड जो लॉन्ग होता है उसके लिए भी चार बाइट होता है, इसके लिए आप परसेंटेज यू यूज लेंगे। लेकिन यहां पर आप बोलेंगे कि सर इनका आ, साइज ये सेम है तो फिर हम ये क्यों नहीं, तो यहां पर देखिए आप रेंज के अंदर भी देखेंगे तो रेंज भी इनकी अधिक होती है, किसी की कम होती है, तो उस हिसाब से आपको यूज लेना पड़ेगा। कैरेक्टर का कैरेक्टर का जो बाइट्स होता है, साइज होता है वो होता है एक बाइट का, और इसकी जो रेंज होती है वो माइनस एक सौ अट्ठाईस से एक सौ सत्ताईस होती है, इसके लिए आपको परसेंटेज सी यूज लेना पड़ेगा। अनसाइंड कैरेक्टर का जो भी है वो साइज एक बाइट है, इसके लिए भी परसेंटेज सी यूज लेना पड़ेगा। फ्लोट के लिए आप जो है परसेंटेज एफ यूज लेंगे। डबल के लिए देखो फ्लोट का जो साइज होता है वो चार बाइट का होता है, ध्यान रखिएगा, और डबल का जो है वो आठ बाइट का होता है साइज, और इसके लिए आपको एल और एफ यूज लेना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। डबल का साइज होता है वो आठ होता है, और लास्ट आपका जो लॉन्ग डबल है उसके लिए साइज दस बाइट होता है, और इसके लिए आपको एल एफ यूज लेना पड़ेगा। एल ध्यान रखिएगा बड़े में यूज लेंगे आप, और एफ जो है वो छोटा यूज लेंगे। तो ये आपके डेटा टाइप का टॉपिक था भाई। एक बार फास्टली आपको वापस रिवाइज करवा देता हूं। आइडेंटिफायर क्या होता है कि सी भाषा में लिखा गया प्रत्येक जो वर्ड होता है वो आइडेंटिफायर के रूप में होता है, लेकिन आइडेंटिफायर को बनाने के लिए कुछ रूल्स होते हैं। तो मेनली मैं आपको बताना चाहूँगा कि उसके नाम का जो शुरुआत होता है वो नंबर से नहीं हो सकता है। नाम के अंदर आप अल्फा न्यूमेरिक डाल सकते हो, ठीक है ना, अल्फाबेट और न्यूमेरिक, लेकिन जो शुरुआत होती है वो अल्फाबेट से ही होनी चाहिए, भले वो स्मॉल कैरेक्टर से करो या आप कैपिटल कैरेक्टर से कर सकते हो, ठीक है। उसी के साथ आप जो है यहाँ पर स्पेशल कैरेक्टर भी यूज नहीं ले सकते अपने आइडेंटिफायर के नाम में। और जो लास्ट एक और एग्जांपल बताना चाहूंगा वो ये है कि आप स्पेस नहीं दे सकते हैं, अंडरस्कोर यूज ले सकते हैं उसके लिए, ठीक है ना। उसके बाद मैंने आपको बताया था डेटा टाइप्स, तो डेटा टाइप सिंपल सा क्या होता है कि जो आप वेरिएबल के अंदर वैल्यू डाल रहे हो तो वो किस टाइप की होगी और वो वेरिएबल उस मेमोरी में कितना जगह स्पेस रिजर्व करेगा, तो उसके लिए डेटा टाइप का नॉलेज होना आपको जरूरी है। अगर डेटा टाइप सही से अगर आपको पता नहीं होगा तो डेटा को अंदर भेजने के लिए आपको या डेटा को वहां पर डिफाइन करने के लिए आपको प्रॉब्लम होगी, ठीक है ना। सिंपल सा मैंने आपको ये सारा एग्जांपल के साथ बताया था। डेटा टाइप के दो प्रकार होते हैं, जिसमें मैंने आपको पहला प्रकार बता दिया है प्रिमिटिव डेटा टाइप, जिसको प्राइमरी, फंडामेंटल, बिल्ट इन और बेसिक डेटा टाइप्स भी कहते हैं। और इसके मेन जो प्रकार होते हैं इस प्रिमिटिव के वो होते हैं इंटीजर, कैरेक्टर, फ्लोट और वॉइड। और उसके अंदर साइन क्वालिफायर, क्वालिफायर भी बताया था, साइंड और अनसाइंड। साइंड जो होता है वो इंटीजर, साइंड जो होता है वो नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों वैल्यू ले सकता है, लेकिन डिफॉल्ट जो होता है वो पॉजिटिव होगा और वो पॉजिटिव के अंदर देखो साइंड जो डेटा होगा वो ही होगा। अनसाइंड का यूज कब लिया जाता है, जब आप कोई पॉजिटिव वैल्यू ही सिर्फ इनपुट करवा सकते हैं या आउटपुट करवा सकते हैं, तब आपको अनसाइंड यूज करना पड़ेगा। तो ये थी आज की हमारी क्लास, जिसके अंदर मैंने आपको साइज का टेबल भी बता दिया है। अब आपके सामने कुछ क्वेश्चंस रखे जा रहे हैं जिनका आंसर आप सभी को कमेंट बॉक्स में देना है भाई, ठीक है। तो पहला प्रश्न आपके सामने आ रहा है, सभी देखिएगा, क्या सी भाषा में आइडेंटिफायर के नाम में विशेष चिन्ह का प्रयोग किया जा सकता है? इसका आंसर आपको जो है एक पेज के ऊपर लिखकर अपने चैनल टेलीग्राम का जो ग्रुप है उसके अंदर शेयर करना है। इस वीडियो के नीचे आपको उसका लिंक भी मिल जाएगा। दूसरा है सी भाषा में डेटा टाइप कितने प्रकार के होते हैं उसके बारे में बताना है आपको। तीसरा है सी भाषा का आविष्कार किसने किया था वो बताना है। चौथा है सी भाषा इंट डेटा टाइप के लिए फॉर्मेट स्पेसिफायर क्या होता है। इंटीजर अगर आप डेटा टाइप यूज करते हैं तो उसके लिए फॉर्मेट स्पेसिफायर कौन सा यूज करेंगे। और लास्ट आपको बताना है कि सी भाषा में कैरेक्टर डेटा टाइप का साइज कितना होता है। तो ये सारे के सारे पॉइंट आपको बताना है आ, उस पेज के ऊपर लिखकर, ठीक है। और इसकी पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए जो लिंक नीचे आपको दे रखा वीडियो के नीचे, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज की क्लास कैसी लगी है सभी अपनी राय जल्दी से कमेंट बॉक्स में दे दें, और वीडियो अच्छा लगा है तो जल्दी से थम्स अप कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। इसी के साथ मैं sampat लेलड़ आप सभी से अलविदा लेना चाहूंगा। मिलते हैं c programming की एक और नई क्लास के अंदर। जय हिंद, जय भारत।